डॉक्टर कैलाश मीणा आज आपको जानकारी दूंगा नेशनल चिल्ड्रन साइंस कांग्रेस 2021 के बारे में। नेशनल चिल्ड्रन साइंस कांग्रेस हर साल आयोजित किया जाता है और इसमें स्कूल स्टूडेंट्स क्लास 6 से लेकर के 12 तक के जो बच्चे हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं। लेकिन इसमें पार्टिसिपेशन के कुछ रूल्स हैं और कुछ स्टैंडर्ड्स हैं, उनके बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा। दूसरा, इसमें दो तरह के ग्रुप बनाए जाते हैं, senior group and junior group. और सीनियर ग्रुप या जूनियर ग्रुप में कुछ एज क्राइटेरिया होते हैं जिनके बारे में मैं जानकारी दूंगा आपको आगे। और उसके लिए एज का जो कैलकुलेशन है या आयु की जो गणना है वो 31 दिसंबर को करी जाती है। जैसे इस साल के लिए जो आयु की गणना होगी वो 31 दिसंबर 2021 को करी जाएगी। तो उसके अकॉर्डिंग एज कैलकुलेट करके सीनियर या जूनियर ग्रुप बनाए जाते हैं। और सीनियर या जूनियर ग्रुप के जो बनाने के जो कुछ स्टैंडर्ड है, थोड़ा बहुत उनमें हेर फेर है कि जो जूनियर ग्रुप के स्टूडेंट हैं उनके लिए थोड़ा सा ईजी होता है बनाना, थोड़ा सा उनकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट की जो शब्द सीमा है वो कम रखी जाती है और सीनियर ग्रुप के लिए थोड़ी सी वो ज़्यादा रखी जाती है। तो आइए शुरुआत करते हैं, क्या क्या इसमें शामिल है उसकी बात करी जाए तो सबसे पहली बात, ये जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट होती है जो हम चिल्ड्रन साइंस कांग्रेस या नेशनल चिल्ड्रन साइंस कांग्रेस के लिए जो प्रोजेक्ट बनाते हैं उसके लिए वो रिपोर्ट हैंड रिटन भी हो सकती है और टाइप भी, पर जितना हो सके वो हैंड रिटन हो तो ज़्यादा अच्छा है, अच्छी तरह से प्रेजेंटेबल हो, क्योंकि टाइप में इंटरनेट से कॉपी होने का उसमें काफ़ी खतरा रहता है और उससे फिर हमारा प्रोजेक्ट आगे सिलेक्ट ना होने की संभावना बढ़ जाती है। तो जितना हो सके हैंड रिटन हो, चाहे पेज कम हो। और इसमें A4 size paper, A4 size paper का मतलब होता है वो पेपर जो हम फोटोकॉपी के लिए यूज़ करते हैं जनरली स्कूल्स में, या जो बड़ी साइज़ के जो रजिस्टर आते हैं या कॉपीज़ आती हैं, नोटबुक्स आती हैं, वो साइज़ A4 size standard होता है, तो उस साइज़ के पेपर इसमें यूज़ किए जाते हैं। वर्ड लिमिट, जैसा कि मैंने आपको बताया एज क्राइटेरिया है 31 दिसंबर से कैलकुलेट किया जाता है, तो उसमें जो लोअर ग्रुप होगा उसके उनके लिए 2500 शब्द की सीमा रहेगी इस प्रोजेक्ट के लिए, और जो अपर ग्रुप होगा उसके लिए 3500 शब्दों की सीमा रहेगी। लैंग्वेज, तो लैंग्वेज कोई सी भी यूज़ की जा सकती है, लेकिन इंग्लिश लैंग्वेज अगर यूज़ की जाए तो वो सभी को समझने में आसानी होती है। जैसे कि अगर नेशनल चिल्ड्रन साइंस कांग्रेस का जो प्रोजेक्ट है वो अगर गुजराती भाषा में लिखा जाए या फिर तमिल तेलुगु में लिखा जाए या किसी और भाषा में लिखा जाए तो हो सकता है कि जिन बच्चों ने बनाया है और इवेल्यूएशन किसी और स्टेट में अगर हो रहा है तो उसमें थोड़ी सी दिक्कत आए। तो आप किसी भी भाषा में बना सकते हैं, बस उसका ट्रांसलेटेड इंग्लिश वर्जन भी ज़रूर रखें या एटलीस्ट उसका प्रेजेंटेशन इंग्लिश में हो तो ज़्यादा अच्छा है। हालांकि बना आप किसी भी भाषा में सकते हैं उसके लिए। ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। कवर पेज, इस एक और बात मैं क्लियर कर देना चाहूँगा कि नेशनल चिल्ड्रन साइंस कांग्रेस साइंस एग्जीबिशन से अलग है। जब भी हम साइंस एग्जीबिशन या सोशल साइंस एग्जीबिशन के लिए प्रोजेक्ट्स बनाते हैं तो हमारा एम होता है कि उनको हमें डिस्प्ले करना है। वो चार्ट्स भी हो सकते हैं, प्रेजेंटेशंस भी हो सकती हैं, वर्किंग मॉडल्स हो सकते हैं, नॉन वर्किंग मॉडल्स हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है जिसको हमें प्रेजेंट करना हो, हमें दिखाना हो, डिस्प्ले करना हो। साइंस या सोशल साइंस हमें कोई भी जो एक थीम सेलेक्ट की जाती है उसके अकॉर्डिंग हम वो प्रोजेक्ट्स बनाते हैं। लेकिन नेशनल चिल्ड्रन साइंस कांग्रेस या सिंपली मैं कहूँगा चिल्ड्रन साइंस कांग्रेस का जो एम है वो है बच्चों को रिसर्च का फ्लेवर देना। आगे जाकर के जो रिसर्च की जाती है, PhD वगैरह आपने नाम सुना होगा, या फिर आपने जो महान साइंटिस्ट के नाम सुने होंगे, सर आइजैक न्यूटन है, एल्बर्ट आइंस्टीन है, और हमारे जो देश के पूर्व राष्ट्रपति सर APJ Abdul Kalam जी हैं, और जगदीश चंद्र बसु जी हैं, CV Raman साहब हैं। तो बहुत सारे वैज्ञानिकों का, साइंटिस्ट का आपने नाम सुना होगा। तो वो जो भी उन्होंने दिया है देश को या समाज को, तो वो सबसे पहले उन चीज़ों को ऑब्ज़र्व करते हैं, साइंटिफिकली उस चीज़ को ऑब्ज़र्व करके कुछ टेस्ट करते हैं, उनको कुछ रिजल्ट्स मिलते हैं जिनसे वो कुछ कंक्लूजन निकालते हैं और फिर वो जो है समाज के सामने या दुनिया के सामने उस चीज़ को पेश करते हैं। लेकिन ये सब करने के अलावा ये सभी साइंटिस्ट में एक चीज़ कॉमन होती है कि वो जो है रिकॉर्ड कीपिंग रखते हैं। मतलब आपने जो भी ऑब्जर्व किया है उसको सिस्टमेटिकली रिकॉर्ड में कैसे रखना है, वो एक तरीका रहता है। उसके बाद में उनके रिसर्च पब्लिश होते हैं, कई बार वो सिलेक्ट होते हैं, कई बार नहीं सिलेक्ट होते हैं, कई बार गलत होते हैं, सही होते हैं, जो भी होता है, बट वो रिकॉर्ड कीपिंग एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। उस चीज़ का फ्लेवर बच्चों को देने के लिए ये बिल्कुल ये समझ लीजिए कि स्मॉल स्केल पर या छोटे स्तर पर ये जो है एक तरीके का रिसर्च है। मतलब आपको बच्चों को ये टेस्ट दिया जाता है क्लास 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 के जो बच्चे हैं वो सीख सकें कि जो भी हम ऑब्जर्वेशंस करते हैं अपने सराउंडिंग्स में उसको किस तरीके से लिखा जाता है। तो यहाँ पे कुछ और चीज़ें रखी गई हैं जो उस प्रोजेक्ट को वेल डॉक्यूमेंटेशन में हेल्प करती हैं। वो क्या चीज़ है? टाइटल ऑफ the project. यानी जब भी आप कोई प्रोजेक्ट बना रहे हैं चिल्ड्रन साइंस कांग्रेस का, निश्चित रूप से वो Focal theme और जो सब थीम्स हैं उनसे कनेक्टेड होगा। आप जो भी सब थीम का चुनाव करें, इस बार जो है 5 सब थीम दी गई हैं, उनकी जानकारी भी मैं आपको आगे दूंगा। तो उनमें से आप जो भी सब थीम का चुनाव करें, थीम तो सबके लिए एक रहेगी, तो उसी दायरे में रह करके आप अपने टॉपिक को चूज़ करें। और टाइटल ऑफ the project सिर्फ एक लाइन ना हो करके, एक टाइटल ना होकर के काफ़ी इंपॉर्टेंट थिंग है, क्योंकि आप जिस टॉपिक का चुनाव करेंगे, इवन मैं बोलूँगा आपका ग्रुप 2 बच्चों का ग्रुप होगा by the way national children science congress में, तो इसमें जिस टॉपिक का आप चुनाव करेंगे उसी के अनुसार आप अपने प्रोजेक्ट को आगे बनाएंगे, आप लिखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे और उसके लिए आप जो है डॉक्यूमेंटेशन करेंगे या उसको प्रेजेंटेशन करेंगे। तो सबसे पहली बात, जब भी आप टाइटल का चुनाव करें तो सबसे ऐसा आप टाइटल लें जो एक्सपेंसिव ना हो, और अभी का जो समय चल रहा है जिसमें बच्चे वर्क फ्रॉम होम या स्टडी फ्रॉम होम की तरफ ज़्यादा उनका झुकाव रहता है, तो ऐसा ही आप टॉपिक चूज़ करें जो आप अपने घर के आसपास या घर में उसको पूरा कर सकें। अगर आपको छोटा मोटा एक्सपेरिमेंटेशन भी करना है तो घर के किचन में या रूम में वो आसानी से हो सके। एक और मैं बात बताना चाहूँगा कि जब भी आप अपना प्रोजेक्ट बनाएं तो उसमें अगर आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे तो आपको अफ्रीका का डाटा मिलेगा, अमेरिका का डाटा मिलेगा, अफ़गानिस्तान का कोई डाटा मिलेगा, किसी भी चीज़ को लेकर के कोई भी टॉपिक हो सकता है। वो डाटा अगर आपने अपने प्रोजेक्ट में प्रेजेंट कराया तो इसकी बात की काफ़ी संभावना होगी कि वो सिलेक्ट ना हो, क्योंकि ये जो टॉपिक है वो सिंपल होना चाहिए, सरल होना चाहिए और आप इजीली उसको कर पाएँ आपके सराउंडिंग से। तो यहाँ बैठ कर के अफ्रीका का डाटा कलेक्ट करना किसी के लिए भी संभव नहीं है, वो केवल इंटरनेट से ही कलेक्ट किया जा सकता है। तो इस तरीके की बातों का ध्यान रखें। बहुत ही सिंपल और टू the point आप टॉपिक चूज़ करें। टॉपिक चूज़ करने में समय लगाएं। एक बार सही टॉपिक का चुनाव कर लिया उसके बाद उस प्रोजेक्ट को करना काफ़ी आसान हो जाएगा। Name and address of group leader and co worker. यहाँ पे ये दो शब्द हमारे सामने आते हैं, ग्रुप लीडर एक और दूसरा co worker. National children science congress से कुछ बच्चे जो अभी 11वीं 12वीं कक्षा में होंगे उन्होंने पहले भी इसमें काम किया होगा। तो इसकी सीमा बदलती रहती है। कभी 5 बच्चे हुआ करते थे ग्रुप में, उसके बाद 2 होने लगे। आज का जो अभी जो कॉन्टेक्स्ट है, आज के संदर्भ में केवल 2 ही बच्चे होते हैं। पहले के समय में 4-5 या उससे अधिक जो बच्चे होते थे उनमें से एक ही स्टूडेंट, विद्यार्थी या बच्चा उसको जजेस के सामने प्रेजेंट करता था, उसको हम ग्रुप लीडर बोलते हैं। तो ग्रुप लीडर का मतलब कभी भी ये ना लगाएं कि वह बाकी के जो बच्चे हैं, बाकी के जो विद्यार्थी हैं उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा, ऐसा नहीं होगा। केवल उसका ये काम होगा अपने प्रोजेक्ट को प्रेजेंट करना किसी के सामने। जैसे कि एक बच्चे का काम हो सकता है लिखना, दूसरे बच्चे का काम हो सकता है चीज़ों को कलेक्ट करना या ऑब्जर्व करना। खैर आज की अगर बात करें तो हमारे पास केवल 2 ही बच्चे होंगे या 2 ही विद्यार्थी होंगे ग्रुप में, और उनमें से एक को कहा जाएगा ग्रुप लीडर, दूसरे को कहा जाएगा को वर्कर। दोनों में कोई भी अंतर नहीं होगा। अंतर सिर्फ इतना सा होगा कि जो भी बच्चा कंफर्टेबल होगा अपने प्रोजेक्ट को प्रेजेंट करने में, और उसको अगर वो जो एक समय सीमा है, मैं आपको बता देता हूँ, 8 मिनट का समय मिलता है बच्चों को बताने के लिए जो भी उन्होंने काम करा है प्रेजेंट करने के लिए, और कुछ प्रेजेंटेशन या चार्ट की सहायता ली जा सकती है। तो जो बच्चा उसमें कंफर्टेबल है उसे हम कहेंगे ग्रुप लीडर, और दूसरा बच्चा जो उसकी हेल्प करेगा उसे हम कहेंगे को वर्कर। 2 ही बच्चे होंगे। Name and address of the guide. आपका प्रोजेक्ट बनाने के लिए जो भी आपकी टीचर आपकी सहायता करते हैं उन्हें हम गाइड टीचर कह सकते हैं। अब स्कूल में हमारे जो विद्यालय है उसमें विज्ञान विषय के या साइंस सब्जेक्ट के काफ़ी टीचर आपको मिलेंगे, मैथ्स के मिलेंगे टीचर, पर उनमें से जो आपको अच्छे से कोऑर्डिनेट करके आपकी हेल्प करे उनको गाइड टीचर में नाम डाल सकते हैं। दूसरा मोस्ट प्रेफरेबली ये आपके सभी टीचर हो सकते हैं, जैसे कि क्लास 6 7th में 6 में कोई साइंस टीचर हैं, 7th में दूसरे साइंस टीचर हैं, 8th में दूसरे हैं, 11th में हैं। तो इस तरीके से जो भी साइंस टीचर आपको इसमें हेल्प करे आप उसका नाम लिख सकते हैं, या फिर आपको जो पढ़ाते हैं उनका नाम आप इसमें लिख सकते हैं। नेम ऑफ the school, ये तो आप लिख ही पाएंगे।
Organisation with full address, जैसे कि अगर मैं अपने स्कूल की बात करूँ तो ये रहेगा केंद्रीय विद्यालय भानोपो वालसुरा, यानी कि INS Valsura, और सीधा उसका एड्रेस हो जाएगा जामनगर। तो ये कुछ छोटी मोटी टेक्निकल डिटेल्स थी और ये काफ़ी ज़रूरी हैं प्रोजेक्ट को लिखने के लिए। नेक्स्ट उसके बाद जो चीज़ आती है वो है कवर पेज। तो आप जब अपने प्रोजेक्ट की रिपोर्ट बनाएंगे उसमें काफ़ी सारा कंटेंट होगा, 10, 12, 13, 14 या 17 कंटेंट होंगे, वो अलग अलग डिस्कस किए जाएंगे बाद में। तो उस को बनाने के बाद जब आप उसको बाइंड करेंगे, हाथ से बाइंड करेंगे, स्पाइरल बाइंड करेंगे, किसी भी तरीके से जब उसका कवर बनाएंगे तो कवर आपका जो प्रोजेक्ट कवर है या फिर आप जो प्रेजेंटेशंस बनाते हैं या फिर आप जो चार्ट यूज़ करते हैं अपने अपने काम को प्रेजेंट करने के लिए, आपने कभी भी शोरूम्स में आपने बैनर्स देखे होंगे, बाहर रोड पे आपने विज्ञापन देखे होंगे, एडवर्टाइजमेंट्स देखे होंगे। तो जो भी बैनर या एडवर्टाइजमेंट या जो भी आप देखते हैं उसमें उसका पूरा जिस्ट होता है। किसी भी चीज़ का अगर आप एडवर्टाइजमेंट देखेंगे तो उसमें उसका जो बैनर होता है उसमें एक मिनी इन्फॉर्मेशन होती है और उसको आप वेल प्रेजेंटेड होते हैं। जितने भी आपको देखेंगे एडवर्टाइजमेंट्स हैं या होर्डिंग्स हैं, एक तो एस्थेटिकली काफ़ी अच्छे होते हैं, उनका जो फ़ॉन्ट साइज़ होता है वो इतना क्लियर होता है कि दूर से भी विजिबल होता है, डिपेंड करता है कि आप होर्डिंग कहाँ लगा रहे हैं। खैर इसी बातों को ध्यान रखते हुए जो कवर पेज आप बनाएंगे वो इतना साफ होना चाहिए कि आपको सबको साफ दिखाई दे। तो इसमें लिखा है कि कवर पेज में आपको टाइटल ऑफ the project लिखना पड़ेगा, प्रोजेक्ट कोड, ये मैं आपको बताऊंगा। एक्चुअली ये आपको अपने स्कूल में टीचर्स बताएंगे, इसकी आप चिंता ना करें। जब आप प्रोजेक्ट बनाएं तो ये चीज़ें बाद में आपके जो टीचर्स हैं वो पूरी करवा देंगे। Language of the project English ही रखेंगे मोस्ट प्रोबेबली हम अपने प्रोजेक्ट में। तो आगे चलते हैं। फिलहाल कवर पेज का एक मैं आपको सैंपल, ये देखिए सैंपल भी आपके सामने है कवर पेज का। तो इस सैंपल को फॉलो करते हुए आप अपना कवर पेज बनाएं तो इसमें एक यूनिफॉर्मिटी रहती है और एक अच्छी इन्फॉर्मेशन सामने आती है। जैसे कि ऊपर देखिए 29th national children science congress NCSC 2021, तो ये सभी के लिए सेम रहेगा। Focal theme भी बिल्कुल सेम है, साइंस फॉर सस्टेनेबल लिविंग। इसके बाद में हमारे पास में 5 सब थीम निकल करके आती है, उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो वो उसमें से जो जिस भी सब थीम का आप चुनाव करें वो उसे आप यहाँ लिखें। टाइटल ऑफ the project जो आपने चूज़ किया उसे यहाँ लिखें। आप टीम लीडर मतलब कि दो बच्चों में से जो प्रेजेंट करना चाहेगा, बॉय या गर्ल जो भी है, वो अपना नाम लिखें यहाँ पे। फिर टीम लीडर का एड्रेस आ जाएगा। एड्रेस में अगर आप कंफ्यूज हो अपने स्कूल का एड्रेस आप लिख सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, ये भी आपको बता दिया जाएगा, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट एंड स्टेट में जैसे अगर मैं जामनगर गुजरात की बात करूँ तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट जामनगर होगा, स्टेट गुजरात होगा। लेकिन अगर आप केंद्रीय विद्यालय संगठन में पढ़ते हैं तो केंद्रीय विद्यालय संगठन को भी एक स्टेट का दर्जा दिया गया है। जैसे कि हमारे भारत में काफ़ी सारे स्टेट हैं, राजस्थान है, पंजाब है, हरियाणा है, गुजरात है, महाराष्ट्र है। तो इसी तरीके से केंद्रीय विद्यालय संगठन अपने आप में एक स्टेट का दर्जा रखता है। तो ये आप अपने टीचर से ही पूछ के भरें, अपने आप ना भरें इसे। तो उसमें डिस्ट्रिक्ट का अलग होगा। जैसे हमारा केंद्रीय विद्यालय संगठन में अहमदाबाद रीजन में हम आते हैं तो हमारा डिस्ट्रिक्ट अहमदाबाद रीजन माना जाएगा। तो ये सारे फॉर्मेलिटीज़ आपको टीचर्स पूरी करवा देंगे, आप खाली उसको बनाने का काम करें। तो और उसके बाद में जो दूसरे टीम मेंबर हैं जो कि एक ही होंगे, उनका नाम और उनका एड्रेस आ जाएगा। नेम ऑफ गाइड टीचर जो आपके साइंस से टीचर होंगे उनका नाम आ जाएगा। इस तरीके से हम कवर पेज बना पाएंगे।
पर इसके लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है टाइटल ऑफ the project का चुनाव। वो आप खुद भी कर सकते हैं या अपने टीचर की हेल्प लेकर के उनसे संपर्क करके आप अपने टाइटल का चूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके के जो प्रोजेक्ट्स हैं, NCSC है या कोई और प्रोजेक्ट है, इनमें पार्टिसिपेशन के भी आपके ग्रेड्स होते हैं। जैसे कि आपके जो साइंस की अगर मैं बात करूँ तो सब्जेक्ट एनरिचमेंट एक्टिविटीज़ कुछ होती हैं, तो अगर इस तरीके के जो बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं, चाहे उनका प्रोडक्ट अच्छा बने या ना बने, वो सिलेक्ट हो या ना हो, बट अगर उन्होंने पार्टिसिपेट किया तो उनको अच्छे मार्क्स मिलते हैं सब्जेक्ट एनरिचमेंट एक्टिविटीज़ में। तो आप ज़रूर से पार्टिसिपेट करें और आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। फॉर्म ए की बात वो आपके लिए ज़्यादा काम की नहीं होगी। फॉर्म एक टेक्निकल फॉर्म होता है, जब आप पूरा बना लेते हैं अपने प्रोडक्ट को तो आपके टीचर्स इसको भर करके आपको करवा देंगे, तो इसकी चिंता बिल्कुल ना करें। बस इसके लिए आपको जगह छोड़नी पड़ेगी। तो आप जो भी प्रोजेक्ट बनाएँ तो उसको ऐसा बनाएँ कि उसको बाद में बाइंड किया जा सके, या फिर आपने स्पाइरल बाइंड वगैरह में देखा होगा कि आप उसमें पेजेस चेंज कर सकते हैं, इस तरीके का रखें, या फिर बेटर रहेगा आप उसे बाइंड ना करें, सिंपल एक फाइल में कलेक्ट करते रहें और जब आपका प्रोडक्ट फाइनल हो जाए तो आप अपने टीचर से हेल्प लेकर उसको अच्छी तरह से फाइनलाइज करके बाइंड करें। एब्स्ट्रैक्ट, ये देखिए चीज़ें ये पहले आ रही है लेकिन आपको करनी बाद में होगी। आप जो भी अपने प्रोजेक्ट बनाएंगे उसका टाइटल आप चूज़ करेंगे, बनाने के बाद में आप उसके लिए कुछ सर्वे करेंगे, कुछ बुक्स पढ़ेंगे, उसके लिए कुछ इंटरनेट रिसर्च करेंगे, या आप कुछ एक्सपेरिमेंटेशन कर सकते हैं, घर पर कर सकते हैं, लेबोरेटरी में कर सकते हैं। और सारा प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के बाद में आप उसकी समरी लिख सकते हैं, कंक्लूजन निकाल सकते हैं। ये जब सारी बात आप किसी के सामने प्रेजेंट करेंगे तो आप उसको शॉर्ट में बताएंगे प्रेजेंट करने के लिए, जिसके लिए आपको 8 मिनट दिए जाएंगे एग्जामिनेशन में बाय the way. तो वो उसी का जो शॉर्ट फॉर्म आप लिखते हैं, जिसको समरी हम एक जनरल लैंग्वेज में बोलते हैं, उसी को साइंटिफिक लैंग्वेज में एब्स्ट्रैक्ट बोलते हैं। तो एब्स्ट्रैक्ट का मतलब हुआ आपके प्रोडक्ट की समरी। तो ये कवर पेज के बाद आएगा, लेकिन अभी आप उसको नहीं लिख पाएंगे। पहले आप अपना प्रोडक्ट कंप्लीट करेंगे, उसके बाद ये पेज लिखा जाएगा, लेकिन लगेगा आगे। तो इस तरीके से ये प्रोडक्ट बनाया जाता है। अगेन जो लोअर एज ग्रुप होगा उसके लिए 250 वर्ड्स की लिमिट है, और जो सीनियर <clears throat> या अपर एज ग्रुप है उनके लिए 300 वर्ड्स की लिमिट है। 6 to 8 के बच्चे जो हैं वो लोअर एज ग्रुप में आते हैं। एक जनरली मतलब एज कैलकुलेशन तो स्ट्रिक्टली 31 दिसंबर 2021 के हिसाब से होगा, लेकिन आप इस तरीके से इसको कंसिडर कर सकते हैं कि 6 to 8 और 9 to 12। 6 to 8 के बच्चे हैं जनरली वो लोअर एज ग्रुप में आएंगे, और 9 to जो 12th वाले बच्चे हैं वो सीनियर एज ग्रुप में आएंगे। 1 कॉपी इन इंग्लिश मैं आपको बता ही चुका हूँ। और केंद्रीय विद्यालय संगठन में तो अधिकतर या ज़्यादातर जो प्रोडक्ट्स वो इंग्लिश भाषा में बनाए जाते हैं, अंग्रेजी भाषा में बनाए जाते हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। The to cover all aspects of the work in the simple language, तो मतलब एब्स्ट्रैक्ट में आपको इंट्रोडक्शन नहीं लिखना होगा, इंट्रोडक्शन का अलग से आपको कॉलम मिलेगा। एब्स्ट्रैक्ट में जब आपका प्रोजेक्ट पूरा हो जाएगा तो आप उसको <clears throat> पूरी एक समरी लिखेंगे और सारा उसके एस्पेक्ट कवर हो जाएंगे। जैसे आप जब भी कोई इंसिडेंस अपने टीचर को या अपने फ्रेंड्स को बताते हैं तो 3 घंटे का, या जो भी मान लो आपने कोई मूवी देखी तो आप बच्चों जो आप बात करते हैं वो 3 घंटे बात ना करके उसके बारे में 10 से 15 मिनट में उसकी समरी बता पाते हैं। तो वैसे ही आपका जो पूरा प्रोजेक्ट है उसकी समरी आपको एब्स्ट्रैक्ट में लिखनी होगी। <clears throat> Next point देखते हैं कौन सा है, कंटेंट। <clears throat> आपकी टेक्स्ट बुक या नोटबुक में ये इंडेक्स एक कॉलम होता है शुरुआत में। <coughs> अगर आप अपनी टेक्स्ट बुक को भी देखेंगे या और कोई इसी बुक को देखेंगे तो आपको यही पैटर्न फॉलो मिलेगा। पहले कवर पेज होगा, then आपको इंडेक्स मिलेगी और आपको कुछ क्रेडिट्स भी मिलेंगे उसमें। अगर आप किसी भी एक अच्छी बुक को उठा के देखेंगे तो आपको इस तरीके का ऑर्गेनाइजेशन मिलेगा। तो इंडेक्स से में पेज नंबर भी होते हैं और कंटेंट दिया हुआ होता है, और उस कंटेंट को आप बुक में अच्छे से नेगोशिएट कर सकते हैं। और काफ़ी कुछ बच्चे अपने होमवर्क को भी काफ़ी अच्छे से ऑर्गेनाइज करते हैं अपनी नोटबुक में। तो उस तरीके से आप अपने जो प्रोजेक्ट बनाएंगे उसके कंटेंट्स जो होंगे वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। अभी आप कंफ्यूज ना हो। एब्स्ट्रैक्ट, कवर पेज और कंटेंट ये आपके प्रोजेक्ट में पहले आएंगे, लेकिन आप इनको सबसे लास्ट में बनाएंगे। तो कंटेंट का मतलब आप इन शॉर्ट में समझ लीजिए इंडेक्स। आपको इंडेक्स बनाना है कि आपके क्या क्या कंटेंट है। आप देख सकते हैं इसमें क्या क्या शामिल किया गया है। Separate sections for the subject matter, figures and tables included for your project report. List of figures would include titles given to the chart. अभी पाई चार्ट, फोटोग्राफ और इलस्ट्रेशंस आपने मैथमेटिक्स में पढ़े होंगे, और अगर आप क्लास 11th 12th में हैं, 10th में, तो आपने काफ़ी सब्जेक्ट्स के काफ़ी टॉपिक्स को इस फॉर्म में देखा भी होगा। जैसे एनवायरमेंटल इश्यूज़ हम कई बार पाई चार्ट के फॉर्म में देखते हैं, ग्राफ के फॉर्म में देखते हैं। तो कहने का मतलब आप जो भी प्रोजेक्ट बनाएंगे वो आप उसके लिए आप जो भी हेल्प लेंगे, आप टेबल के फॉर्म में उसको प्रेजेंट करेंगे, ग्राफ बनाएंगे, तो पाई चार्ट्स बनाएंगे, वो सारा आप इंडेक्स में बताएंगे कि किस पेज नंबर पे आपको ये सब चीज़ें मिलेंगी। लिस्ट ऑफ टेबल्स, खैर ये आपको अभी नहीं समझ में आएगा, जब आप प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लेंगे तब आप ये लिस्ट बना पाएंगे। एग्जाम्पल्स यहाँ दिए गए हैं, तो इससे आपको थोड़ा सा हेल्प मिलेगी कि किस तरीके से आप अपने प्रोजेक्ट का ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। 3 एग्जाम्पल दिए गए हैं, तो इस तरीके से आप फॉलो कर सकते हैं। तो आप जो भी प्रोजेक्ट बनाएं पहले फिक्स कर लें और उसके बाद में उन पेजेस की सीक्वेंस फाइनल करके उसमें पेज नंबर डालें और उसी के अकॉर्डिंग उसकी इंडेक्स, जिसको कि हम कंटेंट बोलते हैं, वो तैयार हो जाएगी। इंट्रोडक्शन, ये आप सबसे पहला काम कर सकते हैं। तो अब तक मैंने जो भी बातें करी हैं, चाहे वो आपके प्रेजेंटेशन के बारे में हो, कवर पेज के बारे में हो, कंटेंट के बारे में हो या एब्स्ट्रैक्ट के बारे में हो, ये सब चीज़ें आप तब करेंगे जब आप पूरा प्रोजेक्ट बना देंगे। इंट्रोडक्शन वो पहला काम है जो आप अभी कर सकते हैं। अगर आपने अपना title of the project select कर लिया है, कोई भी टाइटल है प्रोजेक्ट का, तो उस टाइटल से रिलेटेड आप जो भी पढ़ेंगे, चाहे इंटरनेट पर आप रिसर्च करेंगे या कोई आपके NCERT book में, साइंस की बुक में कुछ उसके बारे में कुछ दिया हुआ है, जैसे आपने इकोलॉजी का कोई टॉपिक लिया है या एनवायरमेंटल पोल्यूशन का कोई टॉपिक लिया है या और भी कोई आपके सराउंडिंग्स टॉपिक लिया है, तो वो उसके बारे में आप जो भी जानकारी जुटा पाएंगे वो आप उसके बारे में जानकारी लेकर के उसका एक इंट्रोडक्शन तैयार करेंगे। तो सबसे पहला काम होगा इंट्रोडक्शन का। ये सभी के प्रोजेक्ट में अलग अलग होगा। तो आप किसी भी चीज़ के ऊपर काम करना चाहते हैं या उसके बारे में कुछ रिसर्च करना चाहते हैं तो सबसे पहला काम होता है कि आप उसके बारे में पहले जानकारी प्राप्त करें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप कोई काम करना चाह रहे हैं वो काम पहले से किसी ने कर रखा हो। इसलिए कोई भी रिसर्च करने से पहले इंट्रोडक्शन बहुत ज़रूरी है, तो आपको पता लगे कि उसके बारे में क्या क्या इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है और अब आप उस इन्फॉर्मेशन का यूज़ करके अपना प्रोडक्ट किस तरीके से बना सकते हैं। नेक्स्ट थिंग है ऑब्जेक्टिव्स। तो आप जब भी title of the project choose करेंगे या आप चूज़ करेंगे कि आपको क्या प्रोडक्ट बनाना है, उसका कोई एम होना चाहिए आपके पास में। जैसे कि मान लो मुझे लगता है कि जो भी टूथपेस्ट मैं यूज़ करता हूँ या जो मार्केट में अवेलेबल हैं वो उनकी डिफरेंट प्राइस आती है, डिफरेंट कैटेगरी वो आती है। जैसे पतंजलि का टूथपेस्ट आता है या कोलगेट का आता है, पेप्सोडेंट का आता है या अदर बहुत सारे ब्रांड्स हैं। तो इनमें से कौन सा बेटर होगा, ये अगर मेरे माइंड में क्वेश्चन है तो ये एक मेरा ऑब्जेक्टिव हो सकता है कि मैं टेस्ट करूँ कि कौन सा अफोर्डेबल है और बेस्ट है हमारे लिए। इसके लिए फिर मैं डिफरेंट टूथपेस्ट के बारे में इन्फॉर्मेशन निकाल सकता हूँ, उनको परचेज़ कर सकता हूँ, उनके ऊपर कुछ टेस्ट किए जा सकते हैं या उनको यूज़ करके भी मैं मेरे फैमिली मेम्बर्स या फ्रेंड्स के साथ मैं यूज़ कर सकता हूँ। फिर उसके बारे में रिकॉर्ड कीपिंग कर सकता हूँ कि किसका यूज़ करने पे क्या उसके बेनिफिट या हार्म्स हमको देखने को मिले, कौन कितना कॉस्टली हुआ, उसकी वैल्यू फॉर मनी हमको मिला या नहीं। इस तरीके का हम कोई प्रोडक्ट बना सकते हैं अगर हमारे माइंड में कोई क्वेश्चन है तो। ये डिपेंड करता है आपके माइंड में प्लस आपकी सराउंडिंग से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आपके दिमाग में है तो उस ऑब्जेक्टिव को लेकर के आप कोई भी title of the project decide कर सकते हो, but it must be in the limit of sub theme and theme. तो आपका जो NCSC का थीम एंड सब थीम है उसकी लिमिट में आप कोई भी टॉपिक सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये ऑब्जेक्टिव भी कंप्लीटली आपका पर्सनल होगा, क्या आप ऑब्जेक्टिव लेकर के कर रहे हैं। आप जैसे आप हमारे कोई प्लम्बिंग का इशू है सराउंडिंग में या पार्किंग का इशू है, किसी भी तरह का नॉइज़ पोल्यूशन का या कोई भी इशू है, उसको लेकर के आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है तो आप अपनी जिज्ञासा को शांत करने के लिए भी आप बना सकते हैं प्रोजेक्ट, या फिर किसी सॉल्यूशन ओरिएंटेड भी बना सकते हैं। आपके सराउंडिंग में कोई छोटी सी प्रॉब्लम है तो उसका क्या सॉल्यूशन हो सकता है, इसके बारे में आप रिसर्च कर सकते हैं और हो सकता है कि वो सॉल्यूशन आपको मिले, हो सकता है ना मिले, बट इस प्रोसेस में आप कुछ लर्न कर जाएंगे। तो ये एक आपका ऑब्जेक्टिव हो सकता है प्रोजेक्ट को बनाने का, और इसमें आपके टीचर्स आपकी हेल्प कर सकते हैं अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो। नेक्स्ट चीज़ हम लेते हैं नीड स्टेटमेंट। आप पढ़ सकते हैं इसमें justify why you selected this project. Again वो जो पहले हमने बात की उससे रिलेटेड होगा कि अगर आपने कोई प्रोजेक्ट या टाइटल सेलेक्ट किया तो उसके पीछे आपका क्या एम रहा होगा या किस लिए आप सेलेक्ट कर रहे हैं, वो उसका नीड स्टेटमेंट होगा, मतलब उसकी आवश्यकता क्यों है हमको है ये चीज़। और ये सभी पॉइंट्स बाय the way ज़रूरी है, मतलब आप कोई भी टॉपिक सेलेक्ट करें उसमें सारे कंटेंट आने चाहिए, 17 के आसपास ये कुछ कंटेंट होंगे, तब जा करके आपका एक कंप्लीट प्रोजेक्ट कहलाएगा और वो क्वालिफाई हो जाएगा डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या स्टेट लेवल या नेशनल लेवल, जिस भी लेवल पे आप पार्टिसिपेट करेंगे। ये छोटी अगर ये सब चीज़ें हम ध्यान रखेंगे तो हमारा प्रोजेक्ट के सिलेक्ट होने की पॉसिबिलिटीज़ बढ़ जाएंगी। हाइपोथेसिस, हाइपोथेसिस मतलब परिकल्पना। आप जब भी कोई किसी भी चीज़ का इन्वेस्टिगेशन करना शुरू करते हैं तो आप पहले से अपने माइंड में कुछ सोच के चलते हैं। जैसे कि आपको ये लगता है कि फर्टिलाइजर्स हार्मफुल हो सकते हैं या मैन्योर्स हार्मफुल नहीं हो सकते हैं। मे बी जब आप रिसर्च करें, इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करें तो आप उल्टा भी आपको मिल सकता है। आपको ये भी लग सकता है कि आयुर्वेदिक टूथपेस्ट आपके लिए अच्छा हो सकता है या दूसरा वाला जो है हार्मफुल हो सकता है, मे बी ऐसा ना हो, मतलब। लेकिन आप कुछ ना कुछ सोच के ज़रूर चलते हैं, वो ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो आप जो सोच के चलते हैं किसी भी चीज़ के बारे में कि आप ये करना शुरू कर रहे हैं, आप कुछ डाटा कलेक्ट करेंगे, रिसर्च करेंगे, उसका कोई आप कंक्लूजन निकालेंगे और उसका ये कंक्लूजन निकलेगा, आप ऐसा सोच लेते हैं, उसको बोलते हैं हाइपोथेसिस। ये सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है। जैसे कि सर आइजैक न्यूटन का हाइपोथेसिस था कि कोई फोर्स है जो एप्पल को अर्थ की तरफ अट्रैक्ट कर रहा है। हो सकता है कि वो फोर्स ऐसा कोई होता नहीं भी होता, लेकिन होता है, ग्रेविटी हम जानते हैं ऐसा। तो अगर वो सही निकल जाती तो हम उसको थ्योरी बोलते हैं। तो ये आपके माइंड में जो भी आप लिखेंगे उसको उसे हाइपोथेसिस बोलते हैं। नेक्स्ट थिंग होगी वर्क प्लान। तो अगर आपने कुछ भी हाइपोथेसिस सोची, आपने प्रोडक्ट सेलेक्ट करा, उसका इंट्रोडक्शन ढूंढा, अब आप प्रोडक्ट करने के लिए आपने आपका फ्रेंड्स, आप और आपके जो फ्रेंड हैं या जो भी आपके साथ में काम करने वाले हैं उन्होंने, और by the way group project होगा, आप अकेले नहीं कर पाएंगे इसको, इसमें दो बच्चों की ज़रूरत पड़ेगी। तो फिर आपका प्लान क्या रहेगा, वर्क प्लान? क्या आप इस पे के बारे में कोई बुक में पढ़ने वाले हैं, कहाँ से आप इन्फॉर्मेशन आएंगे, क्या आप इंटरनेट पर सर्च करेंगे, क्या कोई छोटा मोटा एक्सपेरिमेंटेशन है जो घर पे आप कर सकते हो, या फिर आपके सराउंडिंग में आपके जो फ्रेंड सर्किल है आपका या आपके रिलेटिव्स हैं, क्या आप उनसे कोई सर्वे करना चाहते हैं, सर्वे आप किस तरीके से करेंगे। तो ये सब चीज़ें ही आपके वर्क प्लान को बताती है। आपका वर्क का प्लान क्या है, आप किस तरीके से इसको करेंगे, किस तरीके से उसको प्रेजेंट करेंगे। और अगर आप सर्वे का मेथड चूज़ करते हैं, मैं आपको बता देता हूँ फिर से, तो आप जिन भी लोगों से कोई भी क्वेरी करते हैं किसी भी टॉपिक के बारे में, तो आप उनके नाम ज़रूर लिखें और जितना हो सके उस डॉक्यूमेंट को ऑथेंटिक बनाएं। हो सके तो उनके सिग्नेचर आप ले लें या जो भी है, तो आपका जितना डॉक्यूमेंट वेरीफाइड होगा उतने ज़्यादा आपकी प्रोडक्ट की सिलेक्ट होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएंगी। यानी आप ऐसा ना लिखें कभी भी कि मैंने 20 लोगों से पूछा और मुझे ये उसके रिजल्ट्स मिले, या 50 लोगों से मैंने क्वेरी की। आप हमेशा सैम्पल साइज़ को बड़ा रखें और जितना हो सके वो रियलिस्टिक होना चाहिए। सिंपल आप करें, अगर आप सिंपल काम करेंगे तभी वो रियलिस्टिक हो पाएगा और पॉसिबल हो पाएगा। वर्क प्लान के बाद आती है हमारी मेथोडोलॉजी, यानी किस तरीके से हम उसमें काम कर रहे हैं। ये सर्वे बेस्ड हो सकती है, एक्सपेरिमेंटल बेस्ड और बोथ। मैं समझा जाता हूँ इसका मतलब क्या होता है। सर्वे बेस्ड मतलब आपने जो भी टॉपिक चूज़ किया, जैसे मैंने आपको टूथपेस्ट का एग्जाम्पल दिया, अगर आप कुछ भी एक्सपेरिमेंट खुद पे नहीं करना चाहते, आपने सिर्फ अपने रिलेटिव्स में या फ्रेंड सर्कल में या सराउंडिंग में आपको जो सोसाइटी है वहाँ पे एक एक पर्सन से आपने पूछ पूछ करके लिखना शुरू कर दिया कि वो कौन सा पेस्ट इस्तेमाल करते हैं और उनको कोई डेंटल इशू है या नहीं है, वो कितनी बार क्लिनिक विजिट करते हैं, और अगर उन्होंने क्लिनिक विजिट किया तो उसमें जो डॉक्टर वगैरह क्या उनसे वो टूथपेस्ट के बारे में पूछते हैं, उसका कोई फ़र्क पड़ता है या उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ऐसे कुछ 5, 7 या 10, 15, 20 क्वेश्चन आप लिख के रख लेंगे और हर इंसान से आप वही क्वेश्चन पूछेंगे। और ऐसा अगर आपने 50 लोगों से पूछा या 100 लोगों से पूछा, तब जा कर के आपका एक एक डॉक्यूमेंट तैयार होगा जिससे आप कुछ कंक्लूजन निकाल सकते हैं। तो इसमें आपने एक्सपेरिमेंट कुछ नहीं किया, सिर्फ आपने सर्वे किया, तो इसको हम बोलेंगे सर्वे बेस्ड आपका मेथोडोलॉजी रहा। और अगर आपने ऐसा नहीं किया, आपने खुद से एक्सपेरिमेंट करें कि उसकी जो पीएच वैल्यू निकाली या कुछ और आपने एक एक्सपेरिमेंट करके देखे, है ना, कैल्शियम कार्बोनेट पे अगर आपने टूथपेस्ट लगा के छोड़ के देख के देखा कि क्या इफेक्ट होता है क्या नहीं होता है, स्टेन उससे निमो होता है नहीं होता है, एंटीबैक्टीरियल कुछ है कि नहीं है, तो ऐसा आपने किया तो वो हो गया एक्सपेरिमेंटल बेस्ड। और अगर आपने दोनों चीज़ें यूज़ की तो उसको बोलते हैं बहुत। तो ये सारा आपकी मेथोडोलॉजी आप डिसाइड करेंगे और आप वो आपकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट में बताएंगे। नेक्स्ट थिंग I, और इसमें आपको एक Activity Guide Book में उसका डिस्क्रिप्शन लिंक दे दूंगा या आपके क्लास ग्रुप में डाल दिया जाएगा। Activity Guide Book आपको काफ़ी हेल्प करेगी। ये काफ़ी ज़्यादा पेजेस की होने वाली है, बट उसमें सिर्फ आपका जो सिलेक्टेड थीम या सब थीम है उससे रिलेटेड 20 से 25 पेज होंगे। उसमें काफ़ी एग्जाम्पल्स भी दिए हुए हैं, कुछ न्यू आइडियाज़ भी दिए हुए हैं, तो वो सारा आपको हेल्प कर सकते हैं, आप उसे ज़रूर चेकआउट करें। खैर, तो इसमें आप खाली मेथोडोलॉजी बताएंगे, डाटा का एनालिसिस नहीं देंगे, उसके लिए अलग से सेक्शन होगा, मैं आपको बता देता हूँ। और एक और चीज़ यहाँ पे आ रही है, लॉग बुक। देखिए, जब भी आप अपना प्रोजेक्ट डिसाइड कर लेंगे या आपने उस पर रिसर्च करा या आपने टीम अपनी सेलेक्ट करी, उसके बाद में आपने एक जहाँ पर भी आप जाते हैं, चाहे आप वहाँ फोटोग्राफी करने जाएँ या किसी लैब में एक्सपेरिमेंट करने जाएँ, घर पे कोई एक्सपेरिमेंट किया, अपने रिलेटिव्स में सर्वे किया या सोसाइटी में या कुछ भी किया, आप हर चीज़ याद नहीं रख पाएंगे। आपको एक रफ नोटबुक साथ में लेके चलनी पड़ती है। आप उस पर डाटा रिकॉर्ड कर सकते हैं कि हमने 5 अक्टूबर को ये काम किया या 25 सितंबर को ये काम किया। आप जो भी नोट करते चले जाएंगे कि एक डायरी में, उस डायरी को बोलते हैं log book for this project. तो आपको ये लॉग बुक शुरू से रखनी पड़ती है और जब भी आपका प्रोजेक्ट सिलेक्ट होता है, अगर वो सिलेक्ट होता है तो लॉग बुक आपसे मांगी जाती है। अगर आपके पास लॉग बुक नहीं होती तो फिर आपका प्रोजेक्ट आगे क्वालिफाई नहीं हो पाता। तो आप लॉग बुक ज़रूर से रखें, एक छोटी सी डायरी रखें जो ईजिली हैंडल किया जा सके, और उस डायरी के ऊपर भी जो कवर पेज की इन्फॉर्मेशन है वो सारी लिख दें। अपने कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेस जरूर लिखेंगे। अगर आप किसी भी काम से अपने कुछ भी सर्वे करने जाते हैं, एक्सपेरिमेंटेशन लिए, अगर आपकी डायरी खो जाती है तो कोई भी आपको वो पहुंचा सके, तो वो डायरी रियलिस्टिक होनी चाहिए। और आप जब भी ऐसे वो डायरी बनाते हैं, अगर आपने एक रात में बैठ कर के वो डायरी लिखी तो उसके पेजेस और उसके जो इंक है या आपके लिखने का बिहेवियर, उससे क्लियर पता लग जाता है कि एक दिन का बना हुआ है काम। या अगर आपने 2 या 3 महीने तक कुछ काम करा तो वो उसके पेजेस में दिख जाएगा कि कभी आप अलग पेन यूज़ करेंगे, कभी दूसरा पेन होगा, कभी आपके पास पेन नहीं होगा तो आपने पेंसिल यूज़ की होगी। तो वो डिपेंड, मतलब आपकी डायरी आपको बता देगी कि आपने उस पर रियल में कोई काम कर रखा है नहीं कर रखा है। खैर, तो लॉग बुक कंपलसरी चीज़ है। तो अगर आप अपना प्रोजेक्ट बनाते हैं तो आपके पास में होगी एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट 17 से 18 पेज की, और ये भी उससे ज़्यादा भी हो सकता है। प्लस आपके पास में एक छोटी सी लॉग बुक होगी, डायरी होगी जिसे लॉग बुक बोलते हैं। प्लस आपके पास में कुछ प्रेजेंटेशन होती होगी, वो मैं बताऊँगा आपको कैसे बनाते हैं उसको।
तो एक्सपेरिमेंटेशन है ये अभी इतना पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्योंकि एक तो ऑटम ब्रेक चल रहा है, प्लस आप स्कूल नहीं आ रहे हैं, आप घर से पढ़ाई कर रहे हैं। तो एक्सपेरिमेंटेशन छोटे लेवल का किया जा सकता है, जैसे कि किचन वेयर्स का यूज़ करके या घर पे जो मान लो नींबू का पानी है या साबुन है एसिड बेस के लिए, छोटी मोटी जो चीज़ें हैं, कास्टिक सोडा है, इनको यूज़ करके या किसी खाली वाटर बॉटल का यूज़ करके, इस तरीके के जो काम फनल वगैरह यूज़ करके वो किए जा सकते हैं। बट आप लेबोरेटरी का जो एक्सपेरिमेंटेशन है वो नहीं किया जा सकता। तो ऐसा प्रोडक्ट चूज़ ना करें जिसमें आपको हैवी एक्सपेरिमेंटेशन की ज़रूरत पड़े या फिर लेबोरेटरी इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़े, क्योंकि अगर आपने ऐसा सिलेक्ट किया तो फिर आपका वो प्रोजेक्ट आगे सिलेक्ट नहीं होगा, क्योंकि वो क्लियर हो जाएगा कि आपने वो काम नहीं किया है। तो ये सारा जितनी भी चीज़ें हैं आगे कॉम्प्लिकेट होती जा रही हैं, सब डिपेंड करती है आपके टाइटल ऑफ the project पे। तो वो आप बहुत ही सावधानी से चूज़ करें। Title of the project choose करते समय आपके टीचर से भी बात कर लें, फ्रेंड से भी बात कर लें और सोच लें कैसे आपको उसको करना है। ऑब्जर्वेशंस, वेल अगर आपने अपना title of the project choose कर लिया, आपने इंट्रोडक्शन बना लिया है, आप एक्सपेरिमेंटेशन या सर्वे भी कर चुके हैं, तो उसके बाद में अब आपने जो भी ऑब्जर्व किया वो रिकॉर्ड आप रखेंगे लॉग बुक में, और ऑब्जर्वेशंस का जो फेयर डाटा होगा जो दूसरे लोग समझ पाएँ उसे आप अपने प्रोजेक्ट रिपोर्ट में लिखेंगे। और क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव का मतलब होता है कि एक तो आपने लोगों से मान लो कुछ सर्वे किया, क्वेश्चंस पूछे, तो उनमें आपको क्या आंसर मिले, यह है क्वालिटेटिव। Then quantitative कितने लोगों से पूछा, ऐसे ही आपने कोई एक्सपेरिमेंट करा उसका कोई रिजल्ट निकला तो कितनी बार आपने एक्सपेरिमेंट किया, तो क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव डाटा होगा तब जा करके आपका जो भी रिसर्च होगा या प्रोजेक्ट होगा वो उसका कोई कंक्लूजन निकल पाएगा। तो ऑब्जर्वेशन में जो भी आपने ऑब्जर्व किया वो फेयरली आप लिख पाएंगे। एक बार ऑब्जर्वेशन आपने लिख लिया तो आपके पास में डाटा कलेक्ट हो जाएगा। अब आप उस डाटा का एनालिसिस कर सकते हैं या इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं। जैसे कि 50 लोगों से आपने सर्वे करा तो उनमें से 20 लोग जो हैं वो आयुर्वेदिक टूथपेस्ट यूज़ करते हैं, या मान लो उनमें से जो है 25 लोग कोई भी टूथपेस्ट कभी भी यूज़ कर सकते हैं, वो उसका केयर नहीं करते, ना ही उसको कोई मेंशन करते हैं। और 5 ऐसे लोग हैं जो कोई टूथपेस्ट यूज़ ही नहीं करते, और उनमें से 3 लोग दातुन वगैरह यूज़ करते हैं, और इनमें से जो दातुन वगैरह यूज़ करते हैं उनको प्रॉब्लम आती है या नहीं आती, ये आपके डिपेंड करता है कि आपने क्या डाटा कलेक्ट किया। तो जो भी आप कलेक्ट करेंगे उसका एक एनालिसिस होगा, और एनालिसिस करने के बाद में, अच्छा एनालिसिस करने के लिए आपको पाई चार्ट, बार ग्राफ, ये जो मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन है वो हेल्प कर सकते हैं। आप अपने मैथ्स टीचर की हेल्प ले सकते हैं कि आप अपने डाटा को किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको काफ़ी हेल्प हो पाएगी डाटा एनालिसिस करने में। उसके बाद में आप अपना इंटरप्रिटेशन लिख सकते हैं कि ये जो रिसर्च करने के बाद में मैं इस नतीजे पे पहुँचा हूँ, उसी को इंटरप्रिटेशन बोलते हैं। ये देखिए, remember the raw data that is generated is not the final result. Raw data is to be analysed using simple statistical methods, मतलब मैथमेटिकल जो टूल्स हमारे पास में, and then interpretation of the result be made. Next thing आएगी रिजल्ट। तो आपने जो डाटा कलेक्ट करा, उसका एनालिसिस करा, इंटरप्रिटेशन करा, उससे आप अपना रिजल्ट निकालेंगे कि जो आपने प्रोजेक्ट बनाया उसका क्या रिजल्ट निकला।
और आपने जो क्वेश्चन अपने आप से पूछा था इसको शुरू करने से पहले, क्या उसका आंसर आपको मिला या आंसर नहीं मिला, या फिर आपको जो समय मिला है उसमें ये आंसर निकालना मुश्किल है, अगर आपको और समय मिले तो आप इसको निकाल पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आप उसमें मेंशन करेंगे। इसमें एक्सपेरिमेंट्स को रिपीट भी करना पड़ सकता है, सर्वे को भी रिपीट करना पड़ सकता है, तो ऐसा रिजल्ट निकलेंगे। ये देखिए, ये प्रेजेंटेशन आपको काफ़ी हेल्प करेगा ये बनाने में। Take care to make your presentation as simple as possible. तो सिंपल अगर आप बनाएंगे तो आप भी समझ पाएंगे और हम भी उसको समझ पाएंगे। Do not draw conclusions here. In fact up to this chapter you are not suppose to give your own opinion. मतलब आपने जो डाटा लिया, एनालिसिस किया, उसका आप रिजल्ट बता सकते हैं कि ये हमको इतने 20 लोगों में ये मिला, इतने में लोगों में आपको प्रॉब्लम्स मिली, लेकिन जो कंक्लूजन है उसके लिए आपको सेपरेटली टॉपिक एक सेक्शन मिलेगा कंक्लूजन। तो ये सब हेडिंग्स जो आपने देखी, एब्स्ट्रैक्ट है, कवर पेज है, एब्स्ट्रैक्ट है, फिर इंट्रोडक्शन है, then methodology है आपकी, हाइपोथेसिस है, नीड स्टेटमेंट जो भी है, ये डाटा एनालिसिस, इंटरप्रिटेशन, रिजल्ट, ये सब टॉपिक्स के भी मार्क्स होंगे। तो ये सारे टॉपिक्स कवर होने चाहिए आपकी रिपोर्ट में। और बेस्ट वे रहेगा आप एक एक पेज लेके चलें इनके लिए। कई बार हो सकता है आपके आधे पेज में काम हो जाए, कई बार आपको 5 लाइन में काम हो जाए, कई बार आपको 3 पेज की जरूरत पड़ सकती है, तो आप ऐड कर सकते हैं। इस प्रोडक्ट में आप पेज ऐड भी कर सकते हैं और रिमूव भी कर सकते हैं, लेकिन बेस्ट रहेगा कि ये 17 या जितने भी जो टॉपिक्स हैं उनके अलग अलग पेज आप ले लें। कंक्लूजन, तो आपने जो भी प्रोडक्ट बनाया, जो रिजल्ट निकला, उससे आप कंक्लूजन निकाल के बताएंगे। अब आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखेंगे कि आपने जो सोच के चले थे हाइपोथेसिस, फिर आपने एक्सपेरिमेंटेशन किया या सर्वे किया या जो भी किया और आपने रिजल्ट निकाला, अब आपके वो मैच कितना कर रहा है, नहीं कर रहा है, तो आप यहाँ पर अपना पूरा कंक्लूजन निकाल के दे देंगे कि ये इससे निष्कर्ष निकला। सॉल्यूशन टू the problem. अब प्रॉब्लम की बात क्या होती है, जब भी आप टॉपिक चूज़ करें, अगर आप चाहते हैं कि आपका प्रोजेक्ट नेशनल लेवल पे सिलेक्ट हो या रीजनल लेवल पे सिलेक्ट हो, तो इसके लिए ये सोशल प्रॉब्लम से रिलेटेड जरूर होना ज़रूरी है। मतलब आपकी सराउंडिंग में अगर ऐसी कोई इशू है जिसके बारे में रिसर्च करके आप उस इशू को सॉल्व कर सकते हैं, तो वो आपके लिए एक छोटी सी प्रॉब्लम हो सकती है। और आपने अगर ये पूरा प्रोजेक्ट करा, उसके रिसर्च करी, उसके बाद में अगर आप कर पाए, मतलब आपका रिसर्च से कोई ऐसा सोल्यूशन निकल पाया, तो आप उसको मेंशन करेंगे कि हाँ इस जो है प्रोजेक्ट से ये सोल्यूशन निकला और वो बेस्ट प्रोजेक्ट रहेगा। अगर ऐसा कोई प्रोजेक्ट आप बना पाते हैं, ज़रूरी नहीं कि सोल्यूशन निकले, <clears throat> नहीं निकलता तो भी आपका प्रोजेक्ट सिलेक्ट होगा, आपने पूरे मेथोडोलॉजी फॉलो किया है तो। बट अगर कोई कंक्लूजन निकलता है तो आपके प्रोजेक्ट की सिलेक्ट होने की पॉसिबिलिटीज़ बढ़ जाएंगी। फाइनल थिंग होगी फ्यूचर प्लान। तो अब आप अपना प्रोजेक्ट पूरा बना चुके हैं, आप डाटा कलेक्ट कर चुके हैं, आप उसके बाद में उसका कंक्लूजन निकाल चुके हैं, सारा कुछ कर चुके हैं, सारा फाइनल हो चुका है आपका, और आपने सॉल्यूशन टू the problem भी दे दिया है कि वो निकला या नहीं निकला। इसके बाद आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं। हो सकता है कि आपने प्रोजेक्ट जो है 1 या 2 या 3 महीने में किया हो, मिनिमम जो सिलेक्शन का टाइम है वो 3 महीने का होता है। तो अगर आपने मान लो कि इसको अक्टूबर के मंथ में बनाना शुरू करा है तो आप सितंबर से भी इसकी डेट दे सकते हैं जब से आपको इन्फॉर्मेशन मिली, क्योंकि इसकी इन्फॉर्मेशन जो है NCSC की वेबसाइट या इंटरनेट पर अवेलेबल है। तो आप अपने काम को 3 महीने का ज़रूर दिखाएं। 3 महीने का काम अगर होगा ना, काम अगर होगा तो ही आपका सिलेक्ट हो पाएगा प्रोडक्ट। खैर, तो फ्यूचर प्लान आपका ये रहेगा कि आपने ये कंप्लीट कर दिया है, अब आपका कोई फ्यूचर प्लान नहीं है, या आप इसको इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं या फिर आप और रिसर्च करना चाहते हैं इसके बारे में, ये जो भी होगा आप इसमें लिख सकते हैं। फाइनल थिंग होगी एक्नॉलेजमेंट। तो आपका प्रोडक्ट बनाने के लिए आपको कहाँ से इन्फॉर्मेशन मिली, किस किस ने आपकी हेल्प की, हो सकता है कि आपके पेरेंट्स ने आपकी हेल्प की हो, या फिर आपके जो पेरेंट्स ऐसी जगह पे काम करते हो जहाँ से आपको कोई डाटा कलेक्शन में हेल्प मिली है, आपके रिलेटिव्स या फ्रेंड्स ने कोई हेल्प करी हो, जहाँ से भी आपको हेल्प मिली है आप उनका नाम मेंशन करके एक्नॉलेजमेंट दे सकते हैं कि मेरे उस फ्रेंड को मैं करूँगा धन्यवाद जिन्होंने मुझे अपना कंप्यूटर सिस्टम और इंटरनेट यूज़ करने दिया, या फिर मेरे ग्रैंड पेरेंट्स हैं जिनके फील्ड में मैंने जाकर कुछ एक्सपेरिमेंट करे, जो भी कुछ भी हो सकता है, आपके मम्मी या पापा का वर्क प्लेस हो सकता है। तो आपको जिन लोगों ने हेल्प करी है आप उनको एक्नॉलेज कर सकते हैं। ज़्यादातर बच्चे इसमें प्रिंसिपल और अपने सब्जेक्ट टीचर्स को देते हैं, ये कंपलसरी नहीं है, मतलब आप दे सकते हैं अगर आपको आपके टीचर के थ्रू हेल्प मिली है या इन्फॉर्मेशन मिली है, लेकिन आप उसको ये क्रेडिट दें जिससे आपको सच में प्रोडक्ट कंप्लीट करने में हेल्प मिली है। फाइनल होता है रेफरेंसेस। ये क्लास 6 to 7 के लिए समझना थोड़ा सा मुश्किल होगा, 12th के लिए बच्चे इसको ईजिली समझ पाएंगे। जो भी आपने काम किया, चाहे आपने इंट्रोडक्शन बनाया या एक्सपेरिमेंटेशन किया, हर लेवल पे आपको कहीं ना कहीं से हेल्प बुक से मिली होगी, बुक से या मैगजीन्स हैं या इंटरनेट में भी वेबसाइट्स ना बोल करके, मतलब कुछ ऐसे पेज होते हैं, वेब पेजेस हैं, या उनमें भी बुक्स का नाम मेंशन होता है कि वो डाटा कहाँ से आया हुआ है, वो रेफरेंसेस होते हैं। तो इसमें आप इसका जो सिंपल वे होगा बच्चों के लिए वो ये होगा कि आप अपने NCERT science and social science book का नाम मेंशन करें, प्लस अगर आपने किसी वेबसाइट से डाटा कलेक्ट किया वहाँ पर नाम मेंशन करें, या स्पेशली किसी टीचर के पास में कोई बुक थी आपके पेरेंट्स की बुक है तो उसका नाम भी मेंशन कर सकते हैं, मैगजीन या न्यूज़पेपर का नाम भी मेंशन हो सकता है। तो जहाँ जहाँ से आपने रेफरेंसेस लिए हैं वो आप मेंशन करें, ये आपके रेफरेंसेस की लिस्ट हो जाएगी। इसको बिब्लियोग्राफी भी बोलते हैं। आप अगर कोई बुक देखें घर पे, उसमें आपको इस तरीके का कंटेंट मिलेगा। देखिए यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, ये थोड़े एग्जाम्पल टफ है, ये रिसर्च पेपर्स के एग्जाम्पल्स हैं। जब रिसर्च पेपर्स पब्लिश होते हैं साइंटिफिक मैगजीन्स में, उसमें से ऐसे लिए जाते हैं। ये थोड़ा टफ रहेगा, 11th 12th के बच्चे ये कर सकते हैं, या आपके पेरेंट्स आपकी हेल्प कर सकते हैं, आप चाहे अदरवाइज़ आप जो भी बुक यूज़ करें उसका आप रेफरेंस ले सकते हैं। अपेंडिक्स, इसके बाद में जब आपने प्रोडक्ट बनाया उसके दौरान जो भी आप काम करें उसका एविडेंस जरूर रखें। आप अपने फ्रेंड के साथ में कुछ एक्सपेरिमेंटेशन कर रहे हैं तो ज़रूर से उसके फोटोग्राफ्स लें। आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स के फील्ड में गए उनकी फ़ोटोग्राफ लें, घर की फोटो, जो भी आप काम करते हैं, इवन आपने कुछ सर्वे किया तो उनकी भी फोटोग्राफ अगर वो अलाउ करते हैं तो आप लें, और उन सब फोटोग्राफ्स को टेबल चार्ट्स को जरूर लगाएं, तो अलग से आपके प्रोडक्ट में उनको अटैच कर दें।
इस तरीके से आपका ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट कंप्लीट होती है, हो जाएगी। और भी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन है अवेलेबल, मैं आपको सारे प्रेजेंटेशन या जो गाइड बुक है वो अटैच कर दूंगा आपके व्हाट्सएप ग्रुप में, क्लास के में, प्लस आप इस वीडियो के लिंक में जाकर भी देख सकते हैं। और अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट्स में मेंशन कर सकते हैं, उसको सॉल्व कर लिया जाएगा। तो आप अपने ऑटम ब्रेक का जो आपको 10 दिन का ब्रेक मिला है इसका ज़रूर से यूज़ करें और ज़रूर से इसको बनाएं, चाहे आपको जितना भी समझ में आ रहा है आप ज़रूर बनाएं, सही बनाएं गलत बनाएं, लेकिन ज़रूर इसमें पार्टिसिपेट करें। सभी को अंत तक बनाने के लिए धन्यवाद।